हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का Right To Know के इस नए वीडियो में बहुत स्वागत है। और आज के वीडियो में मैं बात करूंगा कि कैसे आप इनकम टैक्स की जो मेन साइट है वहां पर अपने आधार को pan card के साथ कैसे लिंक कर सकते हैं, ये सब बताऊंगा आसान सी भाषा में। लेकिन उससे पहले आप सभी लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट कि जो भी चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए अभी बिना किसी देरी के हम यहाँ पर इनकम टैक्स की जो यहाँ पर सर्च करेंगे और इनकम टैक्स की जो यहाँ पर जो साइट है income tax dot G O V dot in वाली साइट पर जाएंगे और यहाँ पर आपको क्विक लिंक में यहाँ पर लिंक आधार स्टेटस का एक ऑप्शन मिलता है, उस पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर अपना pan card नंबर और aadharcard नंबर यहाँ पर हमें फिलअप करना है। आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके सामने यहाँ पर लिंक आधार स्टेटस का एक पेज ओपन हो जाता है, जहाँ पर हमें अपना pan card और अपना aadharcard नंबर डालना है। और उसके बाद आपको राइट हैंड साइड पर डाउन साइड में एक लिंक मिलता है व्यू लिंक आधार स्टेटस, तो उस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके आधार और pan card लिंकिंग का जो स्टेटस है वो आपके सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि your PAN number is already link to given Aadhaar number, यानी कि ऑलरेडी जो नंबर दिया है वो यहाँ पर लिंकिंग है। तो आप इस अकॉर्डिंग अपने pan card और aadharcard के लिंकिंग का स्टेटस आसान तरीके से जान सकते हैं। तो, अ, इसी के नीचे जब आप यहाँ पर होम पेज पे जाएंगे तो उसी के नीचे अगर अभी तक आपने अपना आधार और pan card link नहीं किया है तो उसी का जो यहाँ पर है लिंक आपको देखने को मिल जाएगा। तो आप अपना यहाँ पर लिंक आधार के ऑप्शन पर जाके अपने pan card को अपने aadharcard के साथ लिंक करवा सकते हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी lastdate जो है 31 मार्च 2023, यानी कि इसी मार्च में इसकी lastdate है, तो ध्यान रखिएगा। और अगर अभी तक आपने अपना आधार और अपना pan card link नहीं किया है तो आप यहाँ पर कुछ इजी स्टेप्स यहाँ पर देख सकते हैं और अपने aadharcard को अपने pan card के साथ लिंक कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी और आपको मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय। लेकिन चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें।